सो हम डिस्कस करेंगे अभी जो है हिस्टोरिकल स्कूल्स ऑफ लॉ, ठीक है ना। हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ में इस जिसके जो हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ है इसके जो मेन प्रोपाउंडर हैं वो हैं के एफ वोन सेविग्नी। कौन है इसके? वो हैं सेविग्नी। तो सेविग्नी जो है सत्रह सौ उनासी से लेके 1861 तक ये जो है इनका जो है ये 1779 में इनकी बॉर्न हुए और 1861 में इनकी डेथ हो गई। ये फाउंडर ऑफ हिस्टोरिकल स्कूल हैं। He trace development of law as a evolutionary process much before Darwin have his theory of evolution in the field of biological science in 1861। आपने बायोलॉजिकल में एक थ्योरी स्टडी की होगी, डार्विन थ्योरी, है ना। डार्विन की थ्योरी क्या, हैव यू रिमेम्बर दैट? वो क्या थ्योरी थी? हाँ, ह्यूमंस, हाँ, ओके ओके ओके, हाँ, that is the Darwin theory, okay. So यहाँ पे हम देखते हैं कि अब ये डॉक्टर एलन जो है डिस्क्राइब करते हैं Savigny as a Darwinian before Darwinian. कभी कभी क्या होता है कि एग्जाम में ये डायरेक्टली यही क्वेश्चन आता है, ठीक है ना, डार्विनियन बिफोर डार्विन, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि Jurisprudence में डार्विन कहाँ से आ गए जो है, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे ये डॉक्टर एलन ने जो है सेविग्नी की जो डेफिनेशन है इसको डिस्क्राइब किया है as a Darwin before the Darwin कहा है इस थ्योरी को। जो हिस्टोरिकल स्कूल में जो सेविग्नी की थ्योरी है उसको जो एलन ने क्या कहा है, डॉक्टर एलन ने कहा है कि डार्विनियन बिफोर डार्विनियन, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं इसको जो है, आ, हाँ, तो हिस्टोरिकल स्कूल ऑफ लॉ में अकॉर्डिंग टू हिम यानी कि doctor Allen is a product of times of times the germ of which like the germ of state exist in the nat- uh, nature of a man as a being uh, made for society and which develop uh, from this germ various forms according to the environing uh, influences which play upon it. Uh, log देखो ये जो नेक्स्ट डेफिनेशन है, नेक्स्ट पैराग्राफ है, this is the most important paragraph, ठीक है। Law grows with the growth and strength with the strength of the people and finally it dies away as the nation loses its nationality. Are you getting this point? It's a very, very important point, a very, very important paragraph relating to the historical schools of jurisprudence. ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं इसको। तो ये थ्योरी बेसिकली जो बेस्ड अपॉन है हिस्टोरिकल फेस, हिस्टोरिकल फैक्ट पर बेस्ड है। ओके, तो law is the product of the, अब यहाँ पे जो सेविग्ने हैं उन्होंने एक जो एक वर्ड यूज किया है वॉल्कजीस्ट, ठीक है ना, वॉल्कजीस्ट यूज किया है। What is that means? What is the Volksgeist? Volksgeist is a, a means that relation between man and the law, relation between the man and law and needs of the, uh, needs of the society, needs of the people. Okay, uh, so uh, the uh, national spirit of the genius of the people. Okay, a law is a found not made. यहाँ पे जो सेविग्ने साहब हैं वो कहते हैं कि law is found, law is found not made, यानी कि जो लॉ है हमारा वो कहीं ना कहीं हमें हमारे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में, हमारी जो वैल्यूज़ हैं, मोरल वैल्यूज़ हैं या हमारी कस्टम्स हैं, वहाँ पे ये हमें जो है कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलता है। जैसे हम क्या देखते हैं, हम हमारा हम सबसे पहले सबसे मोस्ट एग्जांपल लेते हैं अपने हिंदू लॉ का लेते हैं। जो हमारा हिंदू लॉ है, हिंदू लॉ का लेते हैं और हिंदू लॉ में हम सीधे सीधे चलते हैं भाग के, हम पहुँचते हैं सेक्शन सिक्स और सेवन और एट पे जाके, फाइव पे, जहाँ पे हमारी कंडीशंस ऑफ मैरिज दे रखी है, ठीक है ना। अब कंडीशंस ऑफ मैरिज उठाते हैं तो कंडीशंस ऑफ मैरिज में आप क्या देखते हो, सबसे पहले मोनोगेमी होनी चाहिए, है ना। अब मोनोगेमी है तो हमारे यहाँ 1950 से पहले क्या था, हमारे यहाँ पे पॉलीगेमी थी, है ना। आ, तो हमने उसमें जैसे जैसे हमारी सोसाइटी जो है डेवलप होती गई, हमने क्या किया अपने लॉ में उसमें हमने उसको जो है प्रोसेस को थोड़ा सा हमने इजी बना दिया, हमने अकॉर्डिंग टू सोसाइटी उसको क्या किया, चेंज किया उसको जो है। हमने वहाँ पे पॉलीगेमी थी तो हमने, हमारे यहाँ पे तो पॉलीएंड्री तक भी थी। महाभारत में हम क्या देखते हैं, पॉलीएंड्री देखते हैं, हमारे यहाँ तो पॉलीएंड्री भी थी, थी कि नहीं थी जो है। हमारे यहाँ पे जो है पॉलीगेमी भी थी, हम जो है अपने महाभारत में जब देखते हैं तो वहाँ पे पॉलीएंड्री थी, लेकिन उसका कोई क्रिटिसिज्म आज तक कोई क्रिटिसिज्म नहीं है उसका जो है, है ना। आज तक आपने कहीं उसका जो है कहीं भी क्रिटिसिज्म पढ़ा जो है नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो हिंदू लॉज हैं उनको कहीं ना कहीं सही तरीके से उसको जो है इंटरप्रेट करके जस्टिफाई किया गया है, ठीक है ना। लेकिन हमको क्या करना है, उस उन्हीं लॉज को हमें, हमें भी उसको अंडरस्टैंड करना है कि क्या उस टाइम पे ये लॉज सही सही थे, क्या वो उस टाइम पे इस, इस टाइम पे पॉलिंड्री थी। हाँ, हमारे यहाँ पे एंशिएंट टाइम में पॉलिंड्री थी। इन द महाभारत पीरियड में हमें पॉलिंड्री, हमारा जो महाकाव्य है जो है उसमें हमें देखने को मिलती है कि पॉलिंड्री हमारे यहाँ पे एग्जिस्टेंस में थी, ठीक है। तो यहाँ पे कहते हैं law is found and not made as it develop as a matter of unconscious and organic growth.
Okay, so law is found not made at as it develops as a matter of unconscious and organic growth. Okay, I think this is clear. Okay, uh, custom is the main source of the law and it precedes legislation. Okay, इसका जो मेन सोर्स ऑफ लॉ है वो क्या है? कस्टम है। जैसे हम अभी मैं एग्जांपल दे रहा था आपको मैं हिंदू लॉ का। हिंदू लॉ में क्या है, हमारे यहाँ पे मोनोगेमी होनी चाहिए, उसमें फिर हम जो है वो दूसरा हम जो है वो स्केप करते हैं जो क्लॉज टू है, उसमें जो अनसाउंड माइंड है उसमें क्या क्या कंडीशंस जो है, साउंड माइंड हो, साउंड माइंड होना चाहिए, ठीक है, आ, उसको कोई डिजीज नहीं होनी चाहिए, ये सारे हम स्केप करते हैं। हम उसमें तो हम देखते हैं उसमें थर्ड देखते हैं, फोर्थ देखते हैं, फिफ्थ देखते हैं जो क्लोजेस है। उसमें क्या दे रखा है, उसमें दे रखा है कि must be the age 21 and 18 years, ठीक है ना। अब ये हमें एज कहाँ से देखने को मिली, हम ये कस्टम से ही तो लेके आए इसको जो है, क्योंकि हमारे यहाँ पे, हमारे यहाँ पे चाइल्ड मैरिज भी एंशिएंट टाइम में प्रिवेल थी। हमने उसको जो है मॉडिफाई करके, हमारा लॉ ऑलरेडी हमारे यहाँ पे थे, हमने क्या किया उसको कस्टम से लेके आए और हमने उसको रिफाइन किया है उसमें, क्योंकि हमारे यहाँ पे लॉज ऑलरेडी एप्लीकेबल थे हमारे यहाँ पे। हमने क्या किया, क्योंकि चाइल्ड मैरिज स्टैंड मैरिज हमारे यहाँ पे बहुत पुराना है हमारे यहाँ पे, ठीक है ना, तो हमारे यहाँ पहले ही आ चुका था वो जो है ड्यूरिंग the British period आ चुका था। आपने क्या किया, उसको रिफाइन किया, उसको अमेंडमेंट करके उसको जो आपने यहाँ पे उसकी चेंज कर दी। अब दूसरी चीज़ हम उसमें जो कस्टम से रिलेट रिलेट करता है वो एक मेन इसमें क्या है, उसमें आपने देखा होगा एक सपिंडा है, सपिंडा रिलेशनशिप है, ठीक है ना, और सप, सपिंडा वाला है और एक गोत्र वाला है, ठीक है ना। अब वहाँ पे बियॉन्ड सपिंडा नहीं होना चाहिए, तो हमें बियॉन्ड सपिंडा नहीं होना चाहिए तो क्या हुआ, मतलब ये हमें लॉ कहाँ से मिला, ये हमें कस्टम से ही तो मिला, क्योंकि हमारी जनरली हमारे यहाँ पे क्या है कि कस्टम एक गोत्र है कि हम जो है इन इन, इन रिलेशन में हम मैरिज नहीं कर सकते हैं। तो जो चीज़ हमारे यहाँ सोसाइटी में प्रिवेल है, लॉ भी उसी पर बेस होता है, ना कि एक्चुअली में लॉ किसके लिए बनाया गया है, for the so for the sake of the interest of the society. Interest, उसका इंटरेस्ट क्या है, इंटरेस्ट तो सोसाइटी है ना, इंटरेस्ट किस, इंटरेस्ट क्या है, सोसाइटी के लिए लॉ बनाया गया है। तो टोट, इन जो टोटली बेनिफिट किसको ना ज, ज, जाना चाहिए, जो है बेनिफिट ऑफ इंटरेस्ट किसको जाना चाहिए, बेनिफिट ऑफ इंटरेस्ट टोटली जाना चाहिए सोसाइटी को, ठीक है। अल्टीमेटली जो बेनिफिट होना चाहिए वो हमारी सोसाइटी को ही होना चाहिए उसका। तो यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे देखो, law is the product of the Volksgeist.
वॉल्कजिस्ट ये तो हो गया, ओके thank you. यहाँ पे सेविग्ने क्या करते हैं, यहाँ पे Savigny rejected natural law theory. आपको याद रखना है कि सेविग्ने जो है बिल्कुल भी बिल्कुल रिजेक्ट करते हैं थ्योरी को। कौन सी थ्योरी को? नेचुरल लॉ थ्योरी को। He doesn't believe in the natural law theory, बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते हैं, बिल्कुल बिलीव नहीं करते हैं कोई नेचुरल लॉ थ्योरी भी एग्जिस्टेंस में है और इसका कोई रिलेवेंस भी है। ये बिल्कुल नहीं मानते हैं कि कोई लॉ जो है गॉड के थ्रू आया हुआ है, ठीक है ना, बिल्कुल नहीं मानते। ये कहते हैं लॉ जो है हमारी सोसाइटी में ऑलरेडी प्रिवेल है, बस हमें उसको क्या करना है, सही से उसको वहाँ से लेना है और उसको सोसाइटी पे एप्लीकेबल करना है। हमारे यहाँ पे कोई लॉ गॉड के थ्रू नहीं आया है, कोई लॉ हमारे यहाँ पे को, कोई किसी हमें जो है किसी सोवरेन अथॉरिटी ने हमारे ऊपर नहीं थोपा है। हमारे यहाँ पे ऑलरेडी हमारे यहाँ पे लॉ है, उसको हमें वहाँ से कैच करना है, उसे वहाँ से लेना है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इसमें। हम्म, अभी देखो क्रिटिसिज्म, इसका हम क्रिटिसिज्म देखते हैं किसका, हिस्टोरिकल स्कूल का। क्रिटिसिज्म क्या, ही located origin of law in the Volksgeist that it popular conscience but at the same time asserted that certain principle of customary law of Rome as a universal application. जो ही located origin of law कहाँ हुआ है वोल्कजिस्ट का? He located origin of law in the Volksgeist that it that is popular conscience but at the same time asserted that certain principle of customary law of Rome as a universal application. Rome as a universal application. He was against codification of law. जो सेविग्ने साहब हैं वो जो हैं बिल्कुल कोडिफिकेशन ऑफ लॉज के अगेंस्ट हैं, क्योंकि आपको एक चीज याद, इसको देखो जो सेविग्ने हैं, he is from, he was from German, Germany से थे, ठीक है ना। तो इन्होंने वो सब जो है, क्योंकि इनके टाइम में तो वो सब था नहीं इनके, देखो होता क्या है कि देखो जहाँ हम, जहाँ हमारी ग्रोथ होती है हम उन्हीं के अकॉर्डिंग हम बात करते हैं, क्योंकि अंबेडकर साहब ने जितनी भी अपनी बुक्स लिखी हैं या अंबेडकर साहब ने कुछ भी अगर हमारे यहाँ पे देखा है, उन्होंने रियलाइज़ किया कि हमारे यहाँ पे अनटचेबिलिटी थी, हमारे यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन था कास्ट बेस पे, तो उन्होंने उस चीज़ को उसी तरीके से डिस्क्राइब किया। आप उनकी बुक्स में देखोगे या कुछ देखोगे तो उन्होंने जो है उसी तरीके से यहाँ की चीज़ों को जो है उन्होंने जो है डिस्क्राइब किया। देखो जहाँ जैसा सोसाइटी में इंसान रहता है उसके ऊपर इम्पैक्ट वैसे ही पड़ता है। तो ये जो हैं, जो सेविग्ने हैं वो जर्मनी से थे, और जो उन्होंने देखा वहाँ पे कि कोडिफिकेशन का किस तरीके से मिसयूज होता है, ठीक है ना। क्या होता है, कोडिफिकेशन का मिसयूज होता है। तो उन्होंने कोडिफिकेशन को कहा कि नहीं नहीं, हमें कोडिफिकेशन की कोई जरूरत ही नहीं है, हमें we don't want codification, ठीक है। He was against codification of law which is one of the most accepted form of the modern progressive legislation. Are you getting this point? हमें बिलीव नहीं है कि हमारे, हमें अब देखो एक्चुअली में देखो इसलिए इन्होंने बिलीव नहीं किया क्योंकि आपने देखा हमारा जो आईपीसी है वो कब का है, 1860 का है, है ना। हमारा आईपीसी कब का है, 1860 का है। हम फॉलो कर रहे हैं, आज भी फॉलो कर रहे हैं ना उसको। उसमें आज भी एक जो है, अ, आपने देखा होगा, अ, 510 आप सेक्शन पढ़ना और आईपीसी का, ठीक है, सेक्शन 510 आईपीसी का पढ़ेंगे, उसमें क्या दे रखा है कि अगर एक ड्रंकन पर्सन है और रोड पर जो आपको मे-, प-, हंगामा काटता हुआ मिलता है, ठीक है, डिस्टर्बेंस करता है पीस को, आप कॉल कीजिए पुलिस को तो क्या करेगी पुलिस, बुला के उसको ले जाएगी। लेकिन कितने घंटे तक उसको कैंप में रख सकती है अपने पुलिस स्टेशन में? ओनली फॉर 24 आवर्स। और फाइन कितने का है उसमें? ओनली 100 रुपये, 100 रुपीज, है ना। तो है ना, तो ये जो है, जो ये लॉस थे ये कब बने? ये जो है 1860 में तो, तो ठीक थे, ठीक है ना, क्योंकि 100 रुपीज उस टाइम पे उसकी वैल्यू ज्यादा थी उसकी जो, ठीक है ना, 1860 में। But according to this time वो जो बंदा जो है 200 रुपए की अ, जो है शराब पी के जो है हंगामा काट सकता है, वो 100 रुपए देने में पुलिस वालों को क्या जा रहा है उसको, जो ओनली 100 रुपीज फाइन। सो इसलिए ये जो है क्या है, इसलिए ये जो सेविनी साहब हैं ये कोडिफिकेशन के अगेंस्ट में है। कहते हैं कि सोसाइटी को प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन होना चाहिए, जैसी हमारी सोसाइटी में नीड्स हैं हमारे लॉ भी उसी तरीके के होने चाहिए। हमें जो हमारे जो पुराने लॉज हैं उनके ऊपर हमें बेस नहीं होना चाहिए। तो ये प्रोग्रेसिव सोसाइटी की बात करते हैं, प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन की बात करते हैं। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हमारा क्या, हम जो है हमारे जो पुराने लॉज हैं जो कोडिफिकेशन वाले, हम उनमें बिलीव नहीं करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं। हम्म, Savigny's, Savigny's theory of Volksgeist overlooks the impact of the other sources of law, such as legislation, precedent, and mm, in the evaluation of the laws. आपको देखो लेजिस्लेशन पता है, प्रेसिडेंट पता है ना आपको, जजमेंट, हाँ हाँ, okay okay, this is the correct. Okay, his views that custom are always based on the popular consciousness. Popular consciousness, what is the consciousness? Consciousness means that, uh, uh, the Mind of the public, public consciousness, जो पब्लिक की जो माइंड की कंसाइंस होती है उसे हम यहाँ कंसाइंसनेस बोलते हैं। मतलब जो पब्लिक के सारे जो माइंड्स हैं उनमें वो एक ही चीज़ कॉमन हो, उसको हम कंसाइंसनेस बोलते हैं ना। जो यहाँ पे हमने कंसाइंसनेस से पढ़ सकते हैं, कॉमन इंटेंशन से पढ़ सकते हैं यहाँ पे, है ना। तो वहीं से, वहीं से लिया ये। Is not an acceptable, that is slavery, bounded labour extra, organize, sorry, originated to accomplish the selfish interest of, tho-, of those who were in power. Okay, next देखते हैं। हम्म, आ, देखो यहाँ पे ये रोस्को पाउंड आ गए हैं। एक्चुअली में रोस्को पाउंड जो हैं ये सोशोलॉजिकल स्कूल से बिलोंग करते हैं। The main propounder, main founder of the sociological school, हाँ रोस्को पाउंड, ठीक है ना। Roscoe Pound has criticised for his juristic pessimism Savigny's theory inherited legal reforms. जो सेविग्नेस थ्योरी है inherited, inherit legal reforms, inherit legal reforms and modernization of law in the name of Volksgeist. Pound, Roscoe Pound observed that no legal system would like to stick, uh, to the prevalent abuses and the bareful customs only because people are accustomed to them. तो इन्होंने जो है, जो रोस्को पाउंड है वो कहते हैं नहीं नहीं साहब ये ऐसे कैसे काम चलेगा, आप जो है इन the for the जो है मॉडर्नाइजेशन के नाम पे सब जो पुराने चीज़ें हैं उनको जो है पब्लिक चाह रही है उन सबके ऊपर थोड़ी आप थोप, थोप सकते हो। आप ठीक है मॉडर्नाइजेशन की बात कर रहे हो, लेकिन आप इतनी भी मॉडर्न नहीं हो जाइए कि आप जो पब्लिक जो चाह रही है आप वही थोप दोगे तो ये लॉ कैसे काम चलेगा, ठीक है ना। तो इन्होंने भी रोस्को पाउंड ने भी इनकी थ्योरी को जो वोल्कजिस्ट थ्योरी थी इन्होंने जो है लॉ बिटवीन मैन वाली जो है इनकी थ्योरी को रोस्को पाउंड ने जो है यहाँ पे क्रिटिसाइज किया। यहाँ पे जो है देखो कोई भी थ्योरी हो क्रिटिसिज्म हर जगह मिलेगा, ठीक है ना। जब तक उसका क्रिटिक नहीं होगा तब तक आप उसकी जो है जो असली असली चीज है आ, उस वो आप नहीं निकाल सकते। आपको उसका क्रिटिसिज्म तो देखना पड़ेगा, चाहे कुछ भी है, what ever you have. आपको क्या करना है, सबसे पहले उसका फेवर भी देखना है और आपको क्रिटिसिज्म भी देखना है उसका। He was Savigny's discipline discipline and supported his theory. ये पूछता है, ये जो है इनके डिस्प्ले थे इनके जो है सेविग्ने के, अब बेचारे इनके रिसर्चर रहे होंगे ये, है ना। हाँ हेलो, हाँ यस, हाँ yes, I am audible, hello hello, हाँ हाँ hello, yes, okay okay, now now it's okay, okay okay, thank you. हाँ, so views of the Pusta, he was Savigny's disciple. अब ये जो है डिस्पिल थे इनके, यानी कह सकते हैं इनके रिसर्चर रहे होंगे, इनके जो है uh, इनके स्कॉलर रहे होंगे, रिसर्चर नहीं कह सकते, स्कॉलर बोल सकते हैं इनको हम, ठीक है ना। सेविग्नी के स्कॉलर रहे होंगे, इनके अंडर में इन्होंने रिसर्च की होगी एंड सपोर्टेड हिज थ्योरी। अब कोई भी चेला हो किसी का, मतलब शिष्य हो किसी का, अब उनका अपने गुरु की तो बुराई नहीं कर सकता ना वो कोई, तो अपने गुरु की बुराई इन्होंने तो की नहीं, सपोर्ट ही करना पड़ेगा ना। आखिरकार हमने उन्होंने उनसे जो है उनके ज्ञान लिया है हमने। In in his view neither the state nor the people, nor neither the state nor the people uh, alone are a source of law, ठीक है, but law comes into existence as a result of conflict between general and individual, ठीक है। आपको ही पता है कि कॉन्फ्लिक्ट तो होता है बिटवीन जनरल का और इंडिविजुअल का, कॉन्फ्लिक्ट हमें भी देखने को मिलता है सोसाइटी में। This is the reality, this is the reality है कि नहीं। जैसे कि देखो सीएए का हम रिसेंटली एग्जांपल ले सकते हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, ठीक है ना, तो सॉरी एक्ट है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का हम जो है क्या कर सकते हैं, हम जो है रिसेंटली एग्जांपल ले सकते हैं। वहां पे एक जनरल विल क्या थी, जनरल विल जो है उसके सपोर्ट में थी, है ना, जो और इंडिविजुअल विल क्या थी वहां पे, इंडिविजुअल विल उसके अगेंस्ट में थी। तो दो, जब जब दो विल होती है तो दो विल के जो कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो अब वो जो कॉन्फ्लिक्ट होगा उसको इन्फोर्स कराने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी हमें, उसको इन्फोर्स कराने के लिए हमें जरूरत पड़ेगी सॉवरेनिटी की, हमें स्टेट की जरूरत पड़ेगी हमें, तो अब हमें सैंक्शन की जरूरत पड़ेगी, तो तब जाके वो जो है इन्फोर्स होगा। तो ये जो है इसका इन्होंने जो कहा कि जो जनरल विल है और इंडिविजुअल विल में हमेशा कुछ जब कॉन्फ्लिक्ट कॉन्फ्लिक्ट होता है उससे लॉ एग्जिस्टेंस में आता है। ओके, ये this the view of the Pusta. Next देखते हैं, इसमें आपको हिस्टोरिकल स्कूल में सिर्फ देखो दो या तीन चीजें याद रखनी है सबसे। हाँ हेलो, अब वॉइस ब्रेक हो रही है क्या? हेलो हेलो, वॉइस ब्रेक हो रही है क्या? हेलो, ओके, वॉइस ब्रेक हो रही है क्या? ओके, कंटिन्यू करें।
Okay, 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 okay. Uh, uh, next is, uh, view of Gustav Hugo. इनको हम ह्यूगो करके भी बोल सकते हैं। Okay, uh, he is a German, uh, exponent of a historical jurisprudence. He observed the law is not the result of legislation. Okay, or it is, uh, it is in no way a command of the sovereign nor a matter of school contract, but it is an outcome of the habits and traditions of the people which they follow voluntarily as a member of the community. इनका, अ, ये जो है बिल्कुल सपोर्ट में है किसके, सेविग्ने की थ्योरी के, और ये कहते हैं कि बिल्कुल जो, अ, मेंबर्स हैं सोसाइटी के, हम किसी के ऊपर लॉ किसी के ऊपर हम थोप नहीं रहे हैं किसी के ऊपर हम, ठीक है ना, हम किसी को वॉलेंट्री नहीं कर रहे हैं कि आपको ये करना है, नहीं, हम किसी को नहीं बाउंड कर रहे हैं करने के लिए, उनकी विल है, अगर they, if they want then they, they can follow the rules, but they, they don't want, they can not follow the rules. Okay, हम यहाँ पे उनकी, हम, हम उनकी विल पे हम इसको हम जो है छोड़ दे रहे हैं कि अगर वो चाहते हैं तो ठीक है ना, अदरवाइज हम उनको जो है पनिश नहीं करेंगे, ठीक है। These habits and customs are acquired, uh, through the necessarily accident and other processes. Okay, next देखते हैं। हाँ, अब देखो sir Henry Maine, this is the most, uh, exponent of this theory, second most important मान सकते हैं इनको हम जो है। एक तो सेविग्ने है, सेविग्ने के बाद अगर किसी का इसमें हिस्टोरिकल स्कूल में अगर किसी का बड़ा नाम है तो वो सर, जैसा इनके आगे सर लग, सर लगा हुआ वैसे ही है इनका काम भी जो है। Uh, he is labelled as a social Darwinist. ये क्या है, इनको एक लेबल्ड मिला हुआ है सोशल डार्विनिस्ट का। Uh, he, he through, uh, his, uh, comparative researches of the different communities, Roman, Hindu, uh, came to an conclusion the law developed through four stages. कौन-कौन सी फोर स्टेजेस हैं? Uh, in the beginning of law was made by the commands of the ruler, commands of the by the ruler, believed to be acting under divine inspiration. अब ये नेचुरल लॉ की बात कर रहे हैं, डिवाइन थ्योरी की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। वो क्या कह रहे हैं डिवाइन थ्योरी में कि सब जो रूलर हुआ करते थे उनके पास डायरेक्टली जो गॉड होती थी, the powers comes from directly directly come from the God. जो, जो किंग हुआ करता था, रूलर हुआ करता था, उसको जो डायरेक्टली जो पावर मिली हुई थी वो किससे मिली होती थी, वो उनको गॉड से मिली होती डायरेक्टली। तो इसलिए पीपल जो, जो वहाँ की पब्लिक होती थी वो जो है फियर करती थी उनसे जो है, ठीक है। In the second stage command crystallize into the customary law. Okay, next देखते हैं इसमें।
हाँ देखो Sir Henry Maine in the third stage, the acknowledge and administration of customs goes into the hands of a minority, usually of a religious nature, due to the weakening, uh, weakening of the power of original law makers. अब देखो जो थर्ड स्टेज है वो कहती है कि ये जो नॉलेज है and administration of custom goes into the hands of a minority, जब माइनॉरिटी के हाथ में चली जाएगी power, usually of a religious nature, है ना, किसी रिलीजियस नेचर के हाथ में चली जाएगी due to the weakening of the power. अगर किसी को कोई वीक है तो वहाँ पे उस लॉ को, लॉ के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या होगा ऑफ ओरिजिनल लॉ मेकर्स, ठीक है ना। The fourth stage that what is the was the time of courts, law is promulgated in the form of a code. Next देखते हैं। हाँ, आ, यहाँ पे देखो societies which do not progress beyond the fourth stage which closes the era of sport, uh, spontaneous legal development are called static societies by Maine. The, their legal conditions are characterized by um, what state as status that is fixed legal condition dominated by family independence. Sorry, family dependence. यहाँ तक आपका क्लियर हो रहा है ना ये पार्ट जो है हिस्टोरिक? ओके, अब मोस्ट ऑफ, हाँ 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 क्यों नहीं, हाँ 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 सेव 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 नहीं ओनली, हाँ हाँ, इस इन्होंने भी डार्विनियन, डार्विनियन सोशलिस्ट बोला इनको जो है, है ना। तो ये भी उसके फॉलो है, मैं इसीलिए मैंने इसको स्टार्टिंग में मैंने कहा पर कहा था आपके अगर सेकंड जो सो है इसका हिस्टोरिकल स्कूल्स में अगर कोई दूसरा बड़ा नाम है तो वो सर हेनरी माइन का है। किसके बाद में? सेविग्ने के बाद में। देखो किसी भी स्कूल को याद करने के लिए देखो Jurisprudence को कभी भी रटा नहीं जा सकता है, you know, ठीक है ना। Jurisprudence एक तो ड्राई, Jurisprudence जो है is a very dry subject, you know, very dry subject.
इसको अपने आप में समझना और समझाना बहुत टेढ़ी खीर है, ठीक है ना। अगर आपने अगर पहले तो यही समझ में नहीं आते हैं कि एक एक्चुअली मैं एक मैं ऐसे ही कॉलेज में पढ़ाने के लिए गया, तो हमने बड़ा ही what are the schools भाई, अब हमने Jurisprudence लगाना भूल गए उसमें जो है, तो हमने कहा what what are the schools, तो एक पीछे से आवाज आती है sir primary schools, sir CBSE schools. अब भाई मैं कुछ बोलता उससे पहले मुझे थोड़ा सा स्माइलिंग होने लगी, अब समझ गए कुछ गड़बड़ हो गई है। अब गर्ल्स उसमें बड़ी स्मार्ट थी उसमें जो है, तो गर्ल्स पीछे से आवाज आती है नहीं नहीं सर सॉरी सर, वो analytical school, natural law school और हिस्टोरिकल स्कूल। अब बेचारे जो पीछे बैठे थे वो सोचने सोच में पड़ गए कि ऐसे भी स्कूल्स होते हैं क्या ना, मतलब जस्ट वो ये जो है ना Jurisprudence जो है आ, हमारे यहाँ पे जो सेकंड या थर्ड सेमेस्टर में होता है, तब तक उनको जो है ना पता नहीं होता है कि स्कूल्स भी जो है ना Jurisprudence में लॉ में भी स्कूल्स पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है ना। तो कभी-कभी ऐसी चीजें हो जाती हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो देखो मोस्ट ऑफ द कम्युनिटीज, यहाँ पे देखो सर हेनरी जो माइन है, the most of the communities Hindus, Roman, Hebrew, ठीक है ना। हिब्रू जो है ना, ये जो है बहुत बड़ा नाम है अपने आप में, are founded of the patriarchal pattern wherein the wherein the eldest male parent called the pater, ठीक है, families dominated the entire family including all its male and female members, children and slaves are also the property. Okay, this is the clear now. Now, uh, the word the word of the pater family uh, families was law to them, which they were uh, supposed to follow. Okay, uh, these were some communities which followed uh, matriarchal eldest female of the family was the central authority pattern. ये जो है कहीं कहीं कुछ फैमिलीज में ये भी देखने को मिलता है, यहाँ पे मैट्रियार्कल भी देखने को मिलता है। अदरवाइज आप वहाँ से देखते हो एंशिएंट टाइम से ही, खासकर हमारी जो इंडियन सोसाइटी में और हिंदू लॉ कल्चर में दे आप देखते आ रहे हो कि हमारे यहाँ पे एंशिएंट टाइम से ही मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी रही है। आप you are the I think you are an educated person, so you can understand easily that कि हमारी इंडियन सोसाइटी में जो हिंदू रिलीजन सोसाइटी में मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी रही है from the ancient time. Okay, ये तो हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा, चाहे वो वेदास हो, चाहे वो पुराण्स हो, चाहे वो कोई सा भी हमारा जो है वेद हो, हमें वहाँ पे हमारे यहाँ पर सोसाइटी में जो है मेल डोमिनेटिंग सोसाइटीज रही है, ठीक है। सर हेनरी माइन।
हाँ। Rituals, all the all the rituals, है ना। बट बट उस पीरियड में भी हम जो है ना, हम उनको देखते हैं कि वहाँ पे भी उनको आज़ादी तो थी सब कुछ करने की, they are the they are the free from all the things, but कहीं ना कहीं उनके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस हमें देखने को मिलती हैं, अब वहाँ पे वो रिस्ट्रिक्शंस अवेलेबल देखने को मिलती हैं हमें एंशिएंट टाइम में भी जो है ना, रिस्ट्रिक्शंस थी वहाँ पे भी उनके ऊपर अप्लीकेबल, लेकिन उनके ऊपर जो हम बात कर रहे हैं मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी की, उनके ऊपर जो डोमिनेटिंग था वो डोमिनेटिंग मेल नेचर ही था वहाँ पे जो है। कभी भी वहाँ पे जो है, अब देखो हम अ, सबसे बड़ा एग्जाम्पल हम कहाँ से लेते हैं, हम रामायण से लेते हैं ना। ठीक है, हम अपना जो, हाँ, महाभारत से लेते हैं। महाभारत में हम क्या देखते हैं वहाँ पे सारी चीजों में जो है मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है कि नहीं है वहाँ पे, है ना। वहाँ अब हम आते हैं रामायण पे आते हैं, ठीक है। रामायण में क्या है, रामायण में कहीं भी आपको ऐसा लगा कि कहीं भी जो है हम पूरा हम अ, काव्य पढ़ने, महाकाव्य पढ़ने के बाद में हमें ऐसा लगता है कि कहीं भी जो है हमारे यहाँ पे फीमेल डोमिनेटिंग थी वहाँ पे कहीं भी किसी भी पार्ट में, स्टार्टिंग से लेके एंड तक हम पूरे रामायण देखते हैं, उसमें हमें कहीं भी किसी भी पार्ट में हमको जो है किसी भी पार्ट में जो है फीमेल जो है कहीं भी हमें एक डोमिनेटिंग नेचर में नजर नहीं आती है। बस एक चीज को छोड़ के जो अ, केकई वाला जो वहाँ पे पार्ट होता है दशरथ के साथ में, जब वो जो है उन्हें राम के लिए उनको जो है चौदह वर्ष के लिए उन्हें जो फोर्टीन ईयर्स के लिए उन्हें जो है फॉरेस्ट में जाने के लिए बोलती हैं, वहाँ पे एक पार्ट वो देखने के बाद एहसास होता है वहाँ पे थोड़ा सा फीमेल डोमिनेटिंग नेचर था, लेकिन वो फीमेल डोमिनेटिंग नहीं कह सकते उसको वहाँ भी हम जो है, क्योंकि उन्होंने उनको प्रॉमिस किया था, ठीक है ना, उसको कंप्लीट करने के लिए। अब वहाँ पे हम उसको एज ए हम डोमिनेट देखते हैं कि डोमिनेट, अगर वो डोमिनेट नहीं होती, अगर वहाँ मेल डोमिनेटिंग फैमिली होती वहाँ पे, तो वहाँ पे हो सकता है कि उनसे वो मना कर देते वहाँ पे जो है वो, कि नहीं नहीं तुम कौन होती हो बोलने वाली, ठीक है ना। तो वहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि हाँ थोड़ा सा वहाँ पे एक पार्ट में हमें देखने को मिला कि हाँ केकई की आवाज वहाँ पे निकल के आती, अदरवाइज चाहे हम जो है वहाँ देखते हैं रावण की जो वाइफ थी, वहाँ देखते हैं वहाँ भी वो नहीं सुनते हैं, वहाँ भी जो है वो अ, पूरा जो है मतलब पूरी होल the Ramayan में हम देखते हैं कहीं भी हमें फीमेल डोमिनेटिंग सोसाइटी हमें देखने को नहीं मिलती है। वही वही हमें पूरे महाभारत में कहीं देखने को नहीं मिलती है। तो हमारे यहाँ पे क्या है, हमारे यहाँ पे एंशियंट टाइम से ही अ, मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है अ, जो मैंने स्टडी किया है कि कि हमारे यहाँ पे स्टार्टिंग से ही मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी एग्जिस्टेंस में थी और वो आज भी है।
ठीक है, तो sir Henry Maine, uh, thus the law of a person was to be determined on the basis of the status. यहाँ पे कैसे डिटरमाइन करते हैं यहाँ पे ये, uh, basis of the status. In ancient societies the slave, uh, ward, citizens all symbolize status which the law recognize in the interest of the community. ठीक है, यहाँ पे जो भी देखो लॉज बनाए जाते हैं वो मैंने पहले ही बताया हूँ मैं, कोई भी चीज है वो for the sake of the interest क्या होता है, सोसाइटी होता है। अब यहाँ पे, अ, Maine's theory certainly holds, uh, uh, good in the case of a capitalist countries which have transformed, uh, socialist states, but Maine's assertion about the status to contract has no application in the totalitarian states where the freedom of the contract is a, uh, narrowed down to the lowest limits and there is a authoritarian rule. Okay, uh, next slide, और I think this is the last slide, we will finish. Okay, uh, ये क्रिटिसिज्म है इसका, किसका, ये हिस्टोरिकल स्कूल का क्रिटिसिज्म है। The societies which continues develop development of law in the manner are called progressive societies by Maine. There are three methods of by which progressive societies develop their laws. सबसे पहला क्या है, first is legal fictions. Legal fictions क्या है, legal fictions change the law according to the changing the needs of the societies without however making changes in the letter of the law. A main, uh, Maine defines legal fiction as any assumption which conceals or effect or conceals the fact that a rule of law has undergone alteration, its, uh, later remaining unchanged, its operation being modified. Uh, second is equity. Equity. Equit, uh, equal and just with a good conscience. Equal. Okay. Legislation. Legislation to means that, uh, to legislate the laws. Uh, this is the आपका ये ऑल ओवर द फिनिश हो चुका है ये टॉपिक जो है। Uh, if you have any query or anything, uh, you think it is not clear, you can ask me. You have any question? Okay, then thank you so much.